जी वेरी वेरी गुड मॉर्निंग आप सभी साथियों को। Welcome to Exampur. हम हैं Exampur कलम से क्रांति। जो भी साथी जुड़ चुके हैं बहुत बहुत स्वागत है सभी का, हार्दिक अभिनंदन है। एक बार सेशन को शेयर करके अपने सभी फ्रेंड्स को बुला लेंगे। चलिए, जो भी साथी जुड़ चुके हैं भाई सभी का स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। सेशन को शेयर करके अपने सभी फ्रेंड्स जो कि UP POLICE के लिए, DELHI POLICE के लिए तैयारी कर रहे हैं, उन्हें जल्दी से बुला लीजिएगा। सभी को नमस्ते, राधे राधे, आदाब, सत श्री अकाल। एक बार मुझे कमेंट करके बताएँगे ऑडियो एंड वीडियो आपको क्लियर है? जल्दी से कमेंट करके बता दीजिएगा ऑडियो एंड वीडियो आपको क्लियर है। अगर अगर क्लियर है तो फिर सेशन को आगे बढ़ाते हैं एंड अपने भी हालचाल बताएँगे कि कैसे हैं आप सभी लोग। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं। जी very very good good morning आप सभी लोगों को। देखिए आज हम एक न्यू टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं जो कि हर एक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे कोई सा भी आपका वन डे एग्जाम हो, चाहे कोई भी आपका एग्जाम हो, एक क्वेश्चन, एक नहीं उसे क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। हंड्रेड परसेंट श्योर है कि क्वेश्चन उससे पूछा ही जाएगा। ये कौन से टॉपिक की बात कर रहे हैं भाई? awards and honour की बात कर रहे हैं। चाहे वो किसी भी क्षेत्र में अवार्ड्स दिए गए हैं, चाहे साइंस के क्षेत्र में, मैथमेटिक्स के क्षेत्र में, फिल्म के क्षेत्र में, सोशल वर्क के क्षेत्र में, जो भी अवार्ड्स दिए गए हैं हम उनकी बात कर रहे हैं। ऑलराइट, तो आज हम पढ़ेंगे awards and honour and शुरू करेंगे 2022 से। पहले 2022 के पढ़ेंगे, फिर हम पढ़ेंगे 2021 के। तो ये क्लास आपकी मे बी दो दिन चलेगी, बट इस दो दिन की क्लास में मैं आपको अक्टूबर 2021 तक के जितने भी अवार्ड्स अभी तक दिए गए हैं सारे के सारे करा देंगे, ठीक है। हाँ जी, शेयर कर देंगे आप सभी लोग एंड टॉपिक डालेंगे, ठीक है। एंड टॉपिक आप डालेंगे awards and honour जल्दी जल्दी से, ठीक है। चलिए जी, गुड गुड मॉर्निंग आप सभी लोगों को। सेशन को शेयर करेंगे और जल्दी से हम अपने टॉपिक पर बढ़ जाते हैं, ठीक है। चलिए भाई जल्दी से टॉपिक पर बढ़ जाते हैं। कहां से हम शुरू करेंगे? चले देखिए, आपको शॉर्ट फॉर्म में ही लिखना है, आप टेबल की फॉर्म में लिख सकते हैं या फिर आप हाइफन लगा के भी लिख सकते हैं। एक साइड आपको अवार्ड का नेम लिखना है, दूसरी साइड आपको अवार्डी का नेम लिखना है, यानी कि जिन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ऑलराइट, और सबसे पहले हम पढ़ेंगे the companion of honour. Companion of honour जो है, कंपेनियन, कंपेनियन, Companion of honour, of honour, of honour जो अवार्ड है यह ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाता है, ठीक है, ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाता है। यानी कि जो क्वीन है इस टाइम, जो क्वीन एलिजाबेथ है, एलिजाबेथ के द्वारा इस अवार्ड को दिया जाता है। और किस क्षेत्र में दिया जाता है इसका कोई भी क्षेत्र फिक्स नहीं है। कोई भी व्यक्ति, चाहे भाई सोशल वर्क के क्षेत्र में, आर्ट के क्षेत्र में, आप किसी भी तरीके से ह्यूमंस को क्या है लाभ पहुँचा रहे हैं, उनकी सेवा कर रहे हैं, तो आपको ये अवार्ड दिया जाता है। द कंपेनियन ऑफ ऑनर जो अवार्ड है ये क्वीन एलिजाबेथ के द्वारा दिया जाता है और इस बार अहमद सलमान रश्दी जी को यह अवार्ड दिया गया है। इस बार अहमद सलमान रश्दी जी को इस अवार्ड से नवाजा गया है। आप जॉर्ज किंग फाइव के बारे में पढ़ते हैं, आप सभी लोग जॉर्ज किंग फाइव के बारे में पढ़ते हैं, फिफ्थ जो हुए थे तो उनके द्वारा इस अवार्ड की शुरुआत की गई थी, ठीक है, उनके द्वारा इस अवार्ड की शुरुआत की गई थी। 1917 में इस अवार्ड को शुरू किया गया था और इस बार ये सलमान रश्दी जी को मिला है। ऑल राइट, समझते हुए चलेंगे, बाद में आपको अवार्ड्स को याद करने की जरूरत नहीं है अगर आपने इस क्लास में समझ लिया। देखिए करंट अफेयर कभी भी रटी नहीं जाती, करंट अफेयर को आप जितना समझेंगे उतनी ही आपकी क्लियर होगी, रटी कभी नहीं जाएगी, पजल हो जाएँगे ना आपको याद होगी। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। This is women's prize for fiction. Fiction के लिए जो महिला पुरस्कार है 2022 यह किसे दिया गया है? Women's prize for the fiction जो है यह दिया गया है रथ ओजेकी को। रथ ओजेकी एक यूएस कैनेडियन वुमेन है, यूएस कैनेडियन वुमेन है, ठीक है। चलिए, और इन्हें दिया गया है, इनकी एक बुक, इनके द्वारा एक बुक लिखी गई है, the book of form and emptiness, the book of form of emptiness, the book of form and emptiness, empty emptiness, ठीक है, the book of form of emptiness, ये बुक इनके द्वारा लिखी गई है। इस बुक के लिए इन्हें यह अवार्ड दिया गया है। यह जो बुक है ये तेरह साल के एक लड़के के ऊपर आधारित है। एक लड़का है भाई छोटा सा, जिसके फादर की डेथ हो जाती है। आफ्टर हिज डेथ वो लड़का क्या है बिल्कुल अकेला पड़ जाता है। तो वो अपने आसपास के जो ऑब्जेक्ट हैं उनसे क्या है उन्हें ऑब्जर्व करता है और उसे ऐसा लगता है कि ये सभी ऑब्जेक्ट जो हैं उसके आसपास के उससे बात कर रहे हैं, ठीक है। तो रुथ ओजेकी को मिला है, रुथ ओजेकी को मिला है।
ठीक है, रुथ ओजेकी को मिला है women's prize for fiction. Next बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, अगले अवार्ड की तरफ। यूनेस्को के द्वारा King Hamad bin Isa Al Khalifa prize दिया जाता है। यूनेस्को आप जानते हैं यूनाइटेड नेशन की ही एक ऐसी बॉडी है जो एजुकेशन के क्षेत्र के लिए, साइंस के क्षेत्र में या कल्चर के क्षेत्र के लिए क्या है, काम करती है। तो यूनेस्को के द्वारा King Hamad bin Isa Al Khalifa prize दिया जाता है। इस बार ये हमारा जो शिक्षा मंत्रालय है, इसमें कंफ्यूज नहीं होता कि कहाँ का शिक्षा मंत्रालय है, ये इंडिया के ही शिक्षा मंत्रालय को हमारे ही एजुकेशन मिनिस्ट्री जो है उसे दिया गया है। हमारी ही जो एजुकेशन मिनिस्ट्री है उसे यह अवार्ड दिया गया है। देखिए I know कि थ्योरी की क्लास में शायद आप बोर हो सकते हैं, बट भाई थ्योरी से ही आपका बेस स्ट्रांग होता है। मैं अवार्ड के क्वेश्चन कितने ही करा लूं, एक क्वेश्चन मैं आपको अवार्ड का कराऊंगी तो एक ही चीज आपको क्लियर होगी, ठीक है। बट आप पहले थ्योरी कीजिएगा, फिर आप प्रैक्टिस सेट लगाएंगे या वन लीनियर में आपको प्रैक्टिस सेट दूंगी तो आप हंड्रेड परसेंट एक भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा। थ्योरी पढ़ने की आदत डाल लीजिएगा, वन लीनियर पढ़ने से या क्वेश्चन करने से कुछ नहीं होता भाई। वन लीनियर या क्वेश्चन आप तब कीजिएगा जब आपने सब कुछ पढ़ लिया है, वो प्रैक्टिस के तौर पर किए जाते हैं, ठीक है। तो अभी आप आराम से पढ़ लीजिएगा कमेंट ऑफ करके, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड। तो मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड का जो खिताब है यह खुशी पटेल जी के द्वारा जीता गया है। खुशी पटेल गुजरात से बिलोंग करती हैं, खुशी पटेल गुजरात से बिलोंग करती हैं और इन्होंने वैदेही डोंगरी जी को, इन्होंने फाइनल में वैदेही डोंगरी जी को क्या है, हराया है। तो मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड का जो खिताब जीता गया है खुशी पटेल के द्वारा जीता गया है। खुशी पटेल गुजरात से बिलोंग करती हैं और वैदेही डोंगरी इसमें फर्स्ट रनर अप रही, ठीक है। तो ये सारे अवार्ड आपको क्लियर हैं। एक बार मैं आपको, चलिए एक बार मैं आपको रिवाइज करा देती हूँ इस स्लाइड में जो मैंने आपको पढ़ाया है। फर्स्ट अवार्ड मैंने आपको पढ़ाया द कंपेनियन ऑफ ऑर्डर जो है यह एलिजाबेथ क्वीन के द्वारा दिया जाता है, अहमद सलमान रुश्दी को दिया गया है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हमने पढ़ा है women's prize for fiction. Women's prize for fiction दो है रुथ ओजेकी को दिया गया है। The book of form of emptiness के लिए UNESCO King Hamad bin Isa Al Khalifa prize ministry of education हमारे शिक्षा मंत्रालय को मिला है। वहीं मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड का जो खिताब जीता गया है यह गुजरात की खुशी पटेल के द्वारा जीता गया है। ऑल राइट, क्लियर यहां तक? चलिए नेक्स्ट अवार्ड पढ़ते हैं, ये आपने पढ़ भी रखा है। 2022 का जो Scripps national spelling bee award है, 2022 का Scripps national spelling bee award जो है यह हरिनी लोगन जी के द्वारा जीता गया है। जो हरिनी लोगन है भाई ये यूएस इंडियन है, ये यूएस इंडियन है, यानी कि इनका जन्म तो इंडिया में हुआ है बट ये रहती यूएसए में है। ये एट्थ क्लास में है भाई, एट्थ क्लास की ये बच्ची है, ठीक है। और इस कंपटीशन में क्या होता है, इस कंपटीशन में आपको स्पेलिंग को करेक्ट करना होता है और उनका मीनिंग बताना होता है। तो इन्होंने मात्र 90 सेकंड में 21 मीनिंग्स को करेक्ट किया और उसका, आ, स्पेलिंग्स को करेक्ट किया और उसका मीनिंग भी बताया था, ठीक है। तो 2022 का Scripps national spelling bee award जो है हरिनी लोगन जी ने द्वा-, के द्वारा जीता गया है। ये कंपटीशन यूएसए टेक्सास में हुआ था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका golden conch award. Golden conch award जो है turn your body to the sun के द्वारा जीता गया है। भाई ये एक डॉक्यूमेंट्री है एलियोना वांडेर की और ये डच है। ये क्या है? डच है। तो एक डच डॉक्यूमेंट्री है जिसका नाम क्या है? Turn your body to the sun, turn your body to the sun. और इसके द्वारा, इस डॉक्यूमेंट्री के द्वारा गोल्डन कॉन्च अवार्ड को जीता गया है, ठीक है। चलिए भाई, ऑल राइट, यहां तक क्लियर है। दो अवार्ड हमने इस स्लाइड में पढ़े हैं, spelling bee award, spelling bee award जो है, ठीक है, या फिर Scripps national spelling bee award Harini Logan ji के द्वारा जीता गया है। गोल्डन कॉन्च अवार्ड जो है turn your body to the sun के लिए एलियोना वांडेर जी के द्वारा जीता गया है। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं अगले अवार्ड की तरफ। हाँ जी, अगला अवार्ड है आपका ला ऑयल डी और अवार्ड। ला ऑयल डी और अवार्ड। देखिए मैंने आपको कांस फिल्म फेस्टिवल बताए थे। Cannes film festival, Cannes film festival जो है यह फ्रांस में, यह फ्रांस में ऑर्गेनाइज किया जाता है। फ्रांस का ही एक शहर है कांस, जिसके नाम पर इन अवार्ड्स को दिया जाता है। तो इसमें जो बेस्ट डॉक्यूमेंट्री के लिए अवार्ड है यह भारत के शौनक सेन जी को दिया गया है। यह डॉक्यूमेंट्री के लिए इनकी डॉक्यूमेंट्री के लिए इन्हें ला ऑयल डी और अवार्ड दिया गया है और डॉक्यूमेंट्री का नाम है all that breathe. All that breathe इनकी डॉक्यूमेंट्री है जिसके लिए इन्हें कांस फिल्म फेस्टिवल में यह अवार्ड दिया गया है। देखिए कांस फिल्म फेस्टिवल में अगर बेस्ट फिल्म पूछा जाए, बेस्ट फिल्म के लिए जो अवार्ड दिया जाता है उसका नाम है Palme d'Or award. Palme d'Or award दिया जाता है और मूवी का नाम है the triangle of sadness. Triangle of sadness, triangle of sadness को यह अवार्ड दिया गया है। बेस्ट फिल्म का जो अवार्ड है कांस फिल्म फेस्टिवल में ये पाल्मे डी और अवार्ड के नाम से दिया जाता है। ट्रायंगल ऑफ सैडनेस को यह अवार्ड दिया गया है। जी गुड गुड मॉर्निंग आप सभी लोगों को। ठीक है, चलिए यहां तक क्लियर है आपको सब कुछ। नेक्स्ट अवार्ड की, अगले अवार्ड की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट अवार्ड है आपका V Shantaram, V Shantaram lifetime achievement award. Shantaram lifetime achievement award. देखिए ये अवार्ड जो है ये मुंबई फिल्म फेस्टिवल हुआ था, मुंबई फिल्म फेस्टिवल हुआ था, तो मुंबई फिल्म फेस्टिवल में यह अवार्ड दिया गया था। ये भी डॉक्यूमेंट्री के क्षेत्र में दिया गया है और यह संजीत नार्वेकर जी को मिला है। यह संजीत नार्वेकर जी को मिला है मुंबई फिल्म फेस्टिवल में। ऑलराइट, चलिए थैंक यू। तो V Shantaram, V Shantaram lifetime achievement award जो है यह संदीप नार्वेकर जी को मिला है। मुंबई फिल्म फेस्टिवल की हम बात कर रहे हैं। नेक्स्ट है आपका order of the British Empire. Order of the British Empire जो अवार्ड है, भाई देखिए एलिजाबेथ का बर्थडे जो है, जो क्वीन एलिजाबेथ है, इनका जो बर्थडे है यह साल में दो बार मनाया जाता है अलग-अलग कैलेंडर के अकॉर्डिंग। ठीक है, तो इनके बर्थडे पर जो भी व्यक्ति, चाहे वह ब्रिटेन का है या अन्य देश का है, मान लो भारत को कोई व्यक्ति ब्रिटेन में कोई बिजनेस कर रहा है, ठीक है, तो भैया लाभ किन्हें पहुंच रहा है, ब्रिटेन के लोगों को पहुंच रहा है, तो उन्हें यह अवार्ड दिया जाता है। इस बार किशोर जयरमन जी को यह अवार्ड दिया गया है। Order of the British Empire जो है, शॉर्ट में आप इसे OBE बोल सकते हैं, तो ये जो अवार्ड है यह किशोर जयरमन जी को दिया गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है आपका इम्यूनाइजेशन चैंपियन अवार्ड। भाई इम्यूनाइजेशन से क्या मतलब है कि टीकाकरण चैंपियन पुरस्कार। तो टीकाकरण के लिए जो चैंपियन पुरस्कार है, यह एक आरजे हैं, रेडियो जॉकी हैं, जिनका नाम है उमर निसार, जिनका नाम है उमर निसार। यह जम्मू कश्मीर के एक आरजे हैं। भाई अपने रेडियो चैनल के माध्यम से कोविड 19 के टाइम पर लोगों को इम्यूनाइजेशन के लिए काफी इनके द्वारा प्रेरित किया गया, मोटिवेट किया गया। देखिए लोग डर रहे थे उस टाइम पर कि वैक्सीन लगवाएं या ना लगवाएं, अफवाह और फैल रही थी कि वैक्सीन लगवाने से डेथ हो रही है। तो एक पॉजिटिव जो थिंकिंग है वो लोगों के अंदर इन्होंने पैदा की थी अपने चैनल के माध्यम से, काफी हेल्प की थी पब्लिक की इन्होंने। तो इसलिए इम्यूनाइजेशन चैंपियन जो अवार्ड है यह जम्मू कश्मीर के एक आरजे हैं उमर निसार, इन्हें दिया गया है। ऑल राइट, क्लियर यहाँ तक? क्लियर है यहाँ तक? एक बार मैं आपको रिवाइज करा देती हूँ। इस स्लाइड में हमने क्या पढ़ा है, इस स्लाइड में हमने पढ़ा, या नेक्स्ट लास्ट स्लाइड से चलिए रिवाइज करा देती हूँ आपको यहाँ से। हाँ जी, यहाँ हमने पढ़ा था ला ऑयल डी और अवार्ड। तो जो कांस फिल्म फेस्टिवल होते हैं उनमें बेस्ट डॉक्यूमेंट्री के लिए, बेस्ट फिल्म के लिए या कई क्षेत्र में अवार्ड दिए जाते हैं। अब इन अवार्ड का नाम भी अलग-अलग होता है, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट्री के लिए जो अवार्ड दिया जाता है ला ऑयल डी और अवार्ड, उसका नाम है शौनक सेन जी को दिया गया है ऑल that breathe इनकी डॉक्यूमेंट्री के लिए। वहीं बेस्ट फिल्म का जो अवार्ड दिया जाता है नाम है पाल्मे डी और अवार्ड, यह ट्रायंगल ऑफ सैडनेस जो है इस मूवी को दिया गया है, ठीक है। V Shantaram life time achievement award Mumbai film festival में दिया गया है। Order of the British Empire यह किशोर जयरमन जी को दिया गया है। इम्यूनाइजेशन चैंपियन अवार्ड जो है रेडियो जॉकी उमर निसार को दिया गया है, ठीक है। चलिए हाँ जी, नेक्स्ट आप लिखेंगे, नेक्स्ट आप लिखेंगे top ten list of the top ten की लिस्ट, लिस्ट किसकी? वर्ल्ड हाईएस्ट पेड एथलीट। तो विश्व के, विश्व के उच्चतम भुगतान पाने वाले एथलीटों की शीर्ष दस वाली जो सूची है उसमें फर्स्ट प्लेस पर कौन रहे हैं? लियोनेल मेसी रहे हैं। भाई वर्ल्ड के ऐसे खिलाड़ियों की लिस्ट जिनकी क्या है, जो सबसे ज्यादा पैसे वाले हैं, हाईएस्ट पेड एथलीट जो है, तो इसकी सूची में लियोनेल मेसी फर्स्ट नंबर पर रहे हैं।
क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो आप बहुत ज्यादा सुनते हैं, क्रिस्टियानो रोनाल्डो इसमें थर्ड नंबर पर रहे हैं, रोनाल्डो थर्ड नंबर पर रहे हैं। भारत में अगर हम आए तो 61 नंबर पर विराट कोहली इसमें रहे हैं। भारत में अगर हम आते हैं तो 61 नंबर पर विराट कोहली जी इसमें रहे हैं। ठीक है, चलिए वर्ल्ड हाईएस्ट पेड एथलीट्स की सूची में पहले नंबर पर लियोनेल मेसी है, सबसे ज्यादा इनकी इनकम है। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट है पुलित्जर प्राइज 2022। पुलित्जर जो प्राइज है यह पत्रकारिता, पत्रकारिता यानी कि जर्नलिज्म के क्षेत्र में दिए जाते हैं, जर्नलिज्म के क्षेत्र में दिए जाते हैं। देखिए भाई, Pulitzer prize different different categories के लिए, बहुत कैटेगरीज के लिए दिए जाते हैं, बट हमें जो पढ़ना है, हमें भारतीयों को पढ़ना है कि किन भारतीयों को हाल फिलहाल में 2022 में पुलित्जर प्राइज से नवाजा गया है। तो भाई चार भारतीय हैं, फोर इंडियंस हैं जिन्हें 2022 में पुलित्जर प्राइज मिला है और इनमें से एक दानिश सिद्दीकी जी हैं। दानिश सिद्दीकी जी को यह मरणोपरांत मिला है, इन्हें मरणोपरांत पुलित्जर प्राइज मिला है। दानिश सिद्दीकी मुंबई के ही एक रिपोर्टर हैं, एक पत्रकार थे। अब ये भाई जब तालिबान की झड़प चल रही थी वहां पर न्यूज कवर करने गए थे तो इनको गोली लग गई थी, इनकी डेथ हो गई थी। अमित दावे जी हैं, भारत के अमित दावे जी हैं। फिर इरशाद मट्टो हैं, इरशाद मट्टो हैं और अदनान आबिदी, अदनान आबिदी, ये चार इंडियंस हैं जिन्हें पुलित्जर प्राइज 2022 से नवाजा गया है। सिंपल सा भी आपसे पूछ सकता है कि 2022 में कितने इंडियंस को पुलित्जर प्राइज से नवाजा गया। ऑल राइट, क्लियर। चलिए 2022 का इंटरनेशनल बुकर प्राइज, तो 2022 का जो इंटरनेशनल बुकर प्राइज मिला है यह गीतांजलि श्री को मिला है, यह गीतांजलि श्री को मिला है और इनका नोवेल है द टॉम्ब ऑफ सैंड। इनके नोवेल का नाम है tomb of sand. The tomb of sand जो नोवेल है इसके लिए भाई गीतांजलि श्री उत्तर प्रदेश से बिलोंग करती हैं, उत्तर प्रदेश की हैं ये, जिन्हें इंटरनेशनल बुकर प्राइज से नवाजा गया है। अगर आपसे 2021 का पूछता है कि 2021 का जो इंटरनेशनल बुकर प्राइज है ये किसे मिला था, तो 2021 का मिला था डेविड डायोप जी को। 2021 का मिला था डेविड डायोप को। 2022 का जो मिला है भारत की गीतांजलि श्री को मिला है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका व्हिटले गोल्ड अवार्ड।
अगला अवार्ड है विहिटले गोल्ड अवार्ड। देखिए विहिटले गोल्ड अवार्ड जो है ये वाइल्ड लाइफ जो होती है वन्य जीव संरक्षण के लिए दिया जाता है। आप किसी भी वन्य जीव स्पीसीज वाइल्ड लाइफ जो है उसकी कंजर्वेशन कर रहे हैं तो आपको अवार्ड दिया जाता है। इस बार जो विहिटले अवार्ड है ये चारू दत्त मिश्रा जी को दिया गया है। भाई चारू दत्त मिश्रा जो है, जो स्नो लेपर्ड होते हैं, जो क्या है हिम तेंदुए होते हैं, हिम तेंदुओं के संरक्षण के लिए यह काम करती हैं। तो चारू दत्त मिश्रा को विहिटले गोल्ड अवार्ड 2022 से नवाजा गया है। I hope कि आपको ये यहाँ तक क्लियर है। भाई हमने क्या पढ़ा इस स्लाइड में? हमने पढ़ा कि जो आ, सबसे ज्यादा हाईएस्ट पेड एथलीट की जो सूची है, अगर हम टॉप टेन की ही बात करें तो टॉप टेन में भाई फर्स्ट नंबर पर कौन है? लियोनेल मेसी है। थर्ड नंबर पर क्रिस्टियानो रोनाल्डो है। वही विराट कोहली की जो रैंक रही 61 रही। इसके बाद हमने पढ़ा पुलित्जर प्राइज जो कि पत्रकारिता जर्नलिज्म के क्षेत्र में दिया जाता है। इस बार चार इंडियंस को पुलित्जर प्राइज से नवाजा गया है, जिसमें एक को मरणोपरांत भी मिला है, वो है दानिश सिद्दीकी जी। ठीक है, बाकी तीन कौन है आपके? इरशाद मट्टो हैं, अमित दावे हैं और अदनान आबिदी हैं। नेक्स्ट है 2022 का इंटरनेशनल बुकर प्राइज। 2022 का जो इंटरनेशनल बुकर प्राइज, देखिए इनकी शुरुआत 2005 से की गई थी, 2005 से इंटरनेशनल बुकर प्राइज की शुरुआत की गई। गीतांजलि श्री जी को मिला है और इनका नोवेल है द टॉम्ब ऑफ सैंड के लिए, द टॉम्ब ऑफ सैंड के लिए। वहीं 2021 का डेविड डायोप को मिला था। Whitley gold award wild life conservation के लिए, वन्य जीव संरक्षण के लिए विहिटले गोल्ड अवार्ड दिया जाता है। और इस बार जो दिया गया है चारुदत्त मिश्रा जी को दिया गया है। वैसे लास्ट टाइम की अगर पूछा जाए तो ये नुकलू फोम जी को मिला था लास्ट टाइम, इस बार जो मिला है यह चारुदत्त मिश्रा जी को मिला है। I hope कि आपको क्लियर है। इसी के साथ नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। विलियम ई कोल्बी अवार्ड, बस अवार्ड का नेम जानेंगे और पर्सन का नेम जानेंगे। विलियम ई कोल्बी अवार्ड जो है यह एक जर्नलिस्ट, ये भी जर्नलिस्ट, जर्नलिज्म पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है और इस बार वीजले मोर्गन जी को मिला है। ठीक है, किन्हें मिला है? वेस्ली मोर्गन जी को विलियम ई कोल्बी अवार्ड मिला है। और इनका भी टाइटल क्या रहा था? द हार्डेस्ट प्लेस के लिए। ठीक है, एक जर्नलिस्ट हैं वीजले मोर्गन, इन्हें भी द हार्डेस्ट प्लेस के लिए विलियम ई कोल्बी अवार्ड से नवाजा गया है। बस अवार्ड का आपको नेम याद रखना है। ठीक है, चलिए, अच्छा स्लो चलना है, नोट नहीं कर पा रहे हैं। फास्ट मैंने इसलिए पढ़ा था बिकॉज आप कमेंट करने लग जाते हैं, आप नोट तो करते नहीं है। चलिए चलिए तो भाई थोड़ा स्लो चलते हैं।
हाँ जी, नेक्स्ट है आपका वर्ल्ड फूड प्राइज। जो वर्ल्ड फूड प्राइज 2021 है, देखिए वर्ल्ड फूड प्राइज किस लिए दिया जाता है कि अगर आप कोई साइंटिस्ट हैं या आप भाई इस तरीके से काम कर रहे हैं कि आने वाले टाइम पे हम सस्टेनेबल तरीके से कैसे फूड को प्रोड्यूस कर सकते हैं, या फिर हम क्लाइमेट चेंज के बिना, क्लाइमेट को हार्म किए बिना ही क्या है फूड को प्रोड्यूस कर सकते हैं, तो इसलिए वर्ल्ड फूड प्राइज दिया जाता है। 2021 का सिंथिया रोसेनजवेग जी को दिया गया है। सिंथिया रोसेनजवेग नासा की ही एक बॉडी है, ठीक है, जिसमें क्या है, जिसमें साइंटिस्ट हैं। तो नासा की साइंटिस्ट सिंथिया रोसेनजवेग को जो वर्ल्ड फूड प्राइज है इससे नवाजा गया है। ऑलराइट, चलिए अगला है आपका Romain Rolland book prize. Next है रोमन रोलैंड बुक प्राइज। देखिए रोमन रोलैंड बुक प्राइज जो है यह उस ऑथर को, उस लेखक को दिया जाता है जिसने फ्रेंच यानी फ्रेंच भाषा में लिखे किसी नोवेल को किसी इंडियन लैंग्वेज में, किसी इंडियन लैंग्वेज में, भारतीय भाषा में क्या है कन्वर्ट, सॉरी ट्रांसलेट किया है। चाहे आपने इंग्लिश में भी किया है तो भी यह अवार्ड दिया जाता है। तो रोमन रोलैंड बुक प्राइज जो है, अगर पर्सन का नेम आपसे पूछता है तो पर्सन आप लिखेंगे त्रिनंजन, त्रिनंजन चक्रवर्ती, चक्रवर्ती आप लिखेंगे। एंड अगर ये पूछा जाता है कि कौन से नोवेल को ट्रांसलेट किया गया है, नोवेल का अगर आपसे नाम पूछा जाता है तो नोवेल का नाम है the Meursault investigation. Meursault investigation ये केमिल दाऊद फ्रेंच के थे, फ्रांस के थे केमिल दाऊद, उनका नोवेल है। केमिल दाऊद का ये नोवेल है the Meursault investigation. But Trinanjan Shastri ji, Shastri ji, Chakravarti ji ने इसे बांग्ला भाषा में, ठीक है, इसे क्या है बंगाली भाषा में ट्रांसलेट किया है। ऑलराइट, वैसे ज्यादातर आपसे नोवेल का नेम ही पूछेगा, बट भाई कुछ भी पूछ सकता है, ये आपको क्लियर होना चाहिए, ठीक है। Romain Rolland book prize, French किसी नोवेल को हम हिंदी मतलब इंडियन लैंग्वेज में, किसी भी इंडियन लैंग्वेज में या फिर इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं। ये ट्रांसलेट किया गया त्रिनंजन चक्रवर्ती, नाम क्या था नोवेल का, दी मर्सोल्ट इन्वेस्टिगेशन, कैमिल दाऊद का ये था, ठीक है। चलो रॉयल गोल्ड मेडल, इसे सिंपल सा ही याद रख लेंगे। रॉयल गोल्ड मेडल जो है यह बालकृष्ण, ठीक है, या बीवी दोषी आप शॉर्ट में याद रखेंगे, बीवी दोषी जी को दिया गया है royal gold medal. Royal gold medal जो है यह बीवी दोषी जी को दिया गया है। ऑलराइट, क्लियर है यहां तक? Royal gold medal BV Doshi ji को दिया गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं भाई अगले क्वेश्चन की तरफ, अगले अवार्ड की तरफ। This is Templeton award. Templeton award 2022 जो है यह फ्रैंक विलजेक जी को दिया गया है, फ्रैंक विलजेक को दिया गया है। फ्रैंक विलजेक अमेरिका के हैं, एक ऑथर भी हैं, एक फिजिसिस्ट भी हैं। तो फ्रैंक विलजेक को 2022 का टेम्पल्टन प्राइज से नवाजा गया है, ठीक है। चलिए फिर है Wangari Maathai forest champion award. देखिए वंगारी मथाई जो है, वंगारी मथाई ये केन्या की, वंगारी मथाई यह केन्या की, ठीक है, केन्या की क्या है भाई, एक एक्टिविस्ट थी जो पर्यावरण संरक्षण के लिए काम करती थी। इन्हें नोबेल प्राइज भी दिया गया है और इन्हीं के नाम से फिर ये अवार्ड दिए जाते हैं। वंगारी मथाई फॉरेस्ट चैंपियन जो अवार्ड है यह कैमरून के एक एक्टिविस्ट हैं नदजे बेट, तो सैलिस सेसिल, सेसिल नदजे बेट, सेसिल नदजे बेट को यह अवार्ड दिया गया है। वंगारी मथाई केन्या की एक एक्टिविस्ट जो फॉरेस्ट कंजर्वेशन के लिए काम करती थी, उन्हीं के नाम पर अवार्ड की शुरुआत की गई। इस बार जो मिला है कैमरूनियन जो लिखा है, मतलब ये कैमरून से बिलोंग करते हैं, नाम क्या है नदजे बेट, बस आप शॉर्ट में याद रख सकते हैं। First Esther Guardian global nursing award, ये मैंने आपको पढ़ा भी रखा है। ट्वेल्थ ऑफ मई को हम क्या सेलिब्रेट करते हैं, इंटरनेशनल नर्स डे हम सेलिब्रेट करते हैं ट्वेल्थ ऑफ मई को, ठीक है। तो पहली बार क्या है, पहली बार ये अवार्ड दिया गया है अन्ना कबाले दुबा जी को दिया गया है। अन्ना कबाले दुबा केन्या से बिलोंग करती हैं, ये केन्या की एक नर्स हैं और इन्हें इस अवार्ड से नवाजा गया है। या तो Esther Guardian global nursing award बोल देगा या ग्लोबल अवार्ड भी बोल देगा। ग्लोबल नर्स अवार्ड किसे दिया गया है, तो अन्ना कबाले दुबा जी को दिया गया है, केन्या की है, यह आपको याद रखना है। जेनिटल म्यूटिलेशन के लिए, यानी कि वुमेन्स के राइट के लिए काम करती हैं, ठीक है। चलिए Bangla academy award, Bangla academy award यह ममता बनर्जी जी को दिया गया है। ममता बनर्जी भैया सीएम तो है ही हैं, साथ में लिटरेरी वर्क भी करती हैं, लेखन का कार्य भी करती हैं, मतलब इन्हें लिखने का भी शौक है। तो इनका जो कलेक्शन रहा है, ठीक है, इनका जो कलेक्शन रहा है उसके लिए बांग्ला अकेडमी अवार्ड ममता बनर्जी जी को दिया गया है। ऑलराइट, चलिए दो स्लाइड हमारी हो चुकी हैं, इनका रिवीजन कर लेते हैं दोनों स्लाइड का। चलिए चलिए भाई रिवीजन कर लेते हैं। विलियम ई कोल्बी, कोल्बी जो अवार्ड है वेस्ली मॉर्गन जी को मिला है, अमेरिका के ही एक जर्नलिस्ट हैं। इनका टाइटल रहा था the hardest place. World food prize जो है सिंथिया रोसेनज्वेग को मिला है, नासा की ही एक साइंटिस्ट है Cynthia Rosenzweig. Romain Rolland book prize जो है फ्रेंच से कन्वर्ट करने में दिया जाता है, त्रिनंजन चक्रवर्ती जी को दिया गया है और नोवेल का नाम है the Meursault investigation. Royal gold medal जो है बीवी दोषी जी को दिया गया है। टेम्पल्टन प्राइज जो है यह फ्रैंक विलजेक जी को दिया गया है। वंगारी मथाई फॉरेस्ट कंजर्वेशन जो अवार्ड है भाई ये कैमरून के एक एक्टिविस्ट हैं नज्जे बेट, इन्हें दिया गया है। First Esther Guardian global nurse award जो है अन्ना कबाले दुबा को दिया गया है, केन्या की नर्स है ये, केन्या कंट्री है, ठीक है, कभी सोचे केन्या केन्या क्या है। बांग्ला अकेडमी अवार्ड जो है यह ममता बनर्जी जी को दिया गया है उनके लिटरेरी वर्क के लिए, ठीक है। चलिए ऑर्डर ऑफ दी, देखिए ये क्या है, honour commander of the order of the British Empire, Elizabeth के द्वारा दिए जाते हैं, मैंने आपको अवार्ड बताया था। तो commander of the the order of the British Empire अगर पूछता है तो यहाँ अजय प्रामल जी को दिया गया है। किन्हें दिया गया है? अजय प्रामल जी को दिया गया है। ऑलराइट, देखिए टफ कुछ भी नहीं होता, टफ कुछ भी नहीं होता। मैंने कहा है चीजों को समझना है, एक दो बार जब आप नाम को पढ़ेंगे याद हो जाएगा, ठीक है। हो सकता है बिल्कुल याद ना हो, बट ऑप्शन देख के चीजें आपको याद आ जाएँगी। टफ भाई कुछ भी नहीं होता, ये हमारे माइंड सेट पर डिपेंड करता है। अगर आपने माइंड बना लिया कि टफ है टफ है टफ है याद नहीं होगा तो हंड्रेड परसेंट याद नहीं होगा। बट अगर, अगर आपने माइंड सेट कर लिया है चाहे कितना भी टफ है मुझे याद करना है, शॉर्ट में चाहे मैं कैसे भी याद करूं मुझे याद करना है और याद हो जाएगा डेफिनेटली। माइंड सेट सबसे बड़ी चीज होती है, ठीक है। तो पहले से ही नेगेटिव माइंड सेट मत बनाओ, पॉजिटिव माइंड सेट अपना लेके चलो। चलिए भाई अब थोड़े क्रिकेट के अवार्ड आ जाते हैं, स्पोर्ट्स के अवार्ड आ जाते हैं। हाँ जी, Wisden cricketers of the year 2022 important है आपके लिए। पूछा जा सकता है कि कितने प्लेयर्स को Wisden cricketers of the year से घोषित किया गया है या नामित किया गया है, ठीक है, कितने व्यक्तियों को किया गया है, कितने क्रिकेटर्स को। तो वैसे टोटल तो फाइव को किया गया है, टोटल तो फाइव को किया गया है, जिसमें दो भारतीय भी हैं, रोहित शर्मा और जसप्रीत बुमराह। तो बस आपको इंडियंस का ही नाम याद रखना है, ठीक है। रोहित शर्मा, जसप्रीत बुमराह, ये दो इंडियंस हैं जिन्हें Wisden cricketers of the year मिला है, ठीक है। डेविन कॉनवे ये न्यूजीलैंड के हैं, तो ये आपको इतने याद करने की जरूरत नहीं है, फिर भी देख लेंगे। ओली रॉबिन्सन है, डेनी वॉन नेकरक है, ठीक है। चलिए तो आप इंडियंस याद रखेंगे, दो इंडियंस को ओवरऑल नंबर याद रख लेंगे, ओवरऑल नंबर पांच है। इसको लॉरियस, ये है लॉरियस Laureus sportsman of the year, Laureus sportsman of the year का जो खिताब है यह मैक्स वर्स्टेपन जी को मिला है। मैक्स वर्स्टेपन जो कि फॉर्मूला वन ड्राइवर हैं, तो Laureus sportsman of the year Verstappen को मिला है। वहीं Laureus sports women of the year का जो खिताब है यह एलन थॉम्पसन जी को मिला है। मेंस का अलग है, वर्स्टेपन को मिला है, वुमेन्स का एलन थॉम्पसन जी को मिला है। ठीक है, क्लियर है। चले नेक्स्ट अगला बढ़ते हैं भाई। अगला है आपका यूनाइटेड नेशन द्वारा यूएन अवार्ड। यूएन अवार्ड किसके लिए? यूएन अवार्ड चैंपियन प्रोजेक्ट के लिए, यानी प्रोजेक्ट, अच्छे प्रोजेक्ट के लिए जो यूएन का अवार्ड है यह किसे दिया गया है? तो यह ई प्रपोजल सिस्टम है मेघालय, मेघालय का जो ई प्रपोजल सिस्टम है उसे यूएन चैंपियन प्रोजेक्ट अवार्ड दिया गया है। ऑल राइट, चलिए नेक्स्ट है आपका Stockholm water prize. Stockholm water prize जो है भाई ये विल्फ्रेड, विल्फ्रेड ब्रूटस्टार्ट को दिया गया है, विल्फ्रेड ब्रूटसेट को दिया गया है। विल्फ्रेड आप याद रख लेंगे, तो विल्फ्रेड जी को जो स्टॉकहोम वाटर प्राइज है यहाँ दिया गया है। नेक्स्ट है आपका चमेली देवी जैन अवार्ड, इंपॉर्टेंट भी है आपके लिए। देखिए चमेली देवी, चमेली देवी कौन थी? ऐसी पहली जैन, जैन महिला थी जो कि हमारे जो इंडिपेंडेंस प्रोटेस्ट चल रही थी, ठीक है, हमारी जो क्रांति चल रही थी आजादी की, उसमें क्या है, उसके में जेल जाने वाली पहली जैन महिला थी चमेली देवी। तो चमेली देवी के नाम से ही पत्रकारिता के क्षेत्र में, जर्नलिज्म के क्षेत्र में अवार्ड भी दिया जाता है। इस बार जो मिला है 2022 का, ये आरिफा जौहरी जी को मिला है। एक जर्नलिस्ट है आरिफा जौहरी, इन्हें चमेली देवी जैन अवार्ड 2022 मिला है। ठीक है, चलिए क्लियर यहाँ तक। आरिफा जौहरी बहुत अच्छे। सरस्वती सम्मान, सरस्वती सम्मान पता है आपको किसके क्षेत्र में दिया जाता है? भाई लिटरेचर के क्षेत्र में दिया जाता है। और ये राम दरस, यह राम दरस मिश्रा जी को मिला है मैं तो यहाँ हूं के लिए, मैं तो यहाँ हूं के लिए राम दरस मिश्रा जी को सरस्वती सम्मान 2021 का मिला है, ये 2021 का मिला है 22 में, तो इन्हें नवाजा गया है। क्लियर है आपको सारी चीजें? चलिए रिवाइज करा देते हैं एक बार।
रिवाइज करा देते हैं एक बार। हाँ जी, रिवाइज कैसे करना है आपको, हमने अभी पढ़-, पढ़ा था wisdom cricketers of the year जो अवार्ड है पाँच क्रिकेटर्स को मिला है, ठीक है, जिसमें दो इंडियंस भी हैं, जसप्रीत बुमराह और Rohit Sharma. Laureus sports man of the year का मैक्स वर्स्टेपन को मिला है। Laureus sports women of the year का इलेन, इलेन थॉम्पसन को मिला है। यूएन अवार्ड किसके लिए? चैंपियन प्रोजेक्ट के लिए। ई प्रपोजल जो प्रोजेक्ट है मेघालय का उसे मिला है। स्टॉकहोम वाटर प्राइज विलफ्रेड को मिला है। चमेली देवी जैन अवार्ड जो है आरिफा जौहरी जी को मिला है। सरस्वती सम्मान 2021 का दिया गया है 22 में, यह रामदरस मिश्रा जी को मिला है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है IBC award for excellence in built environment. चलिए, या तो आपसे ये पूछ लेगा या आपसे ये पूछ लेगा best infrastructure, best infrastructure project का जो अवार्ड है, प्रोजेक्ट जो अवार्ड है यह किसे दिया गया है? तो यह अटल सुरंग को दिया गया है। कल ही हमने अटल टनल के बारे में पढ़ा था, अटल सुरंग के बारे में पढ़ा था कि 9.02 किलोमीटर चौ-, अ, लंबी है, लेह को मनाली से कनेक्ट करती है एंड बीआरओ द्वारा बनाई गई है। कौन से राज्य में है, स्टेट बता देंगे कौन से स्टेट में है जल्दी से। फिर नेक्स्ट है आपका फर्स्ट, पहला जो लता दीननाथ मंगेशकर, लता दीननाथ मंगेशकर जो पुरस्कार है यह किसे दिया गया है? भाई ये नरेंद्र मोदी जी को दिया गया है पहला लता दीननाथ मंगेशकर प्राइज। चलिए, लता दीननाथ मंगेशकर कौन थी भाई? एक सिंगर जिनकी डेथ हो चुकी है, स्वर कोकिला जिन्हें हम कहते हैं। ठीक है, चलिए फिर है आपका ओ हेनरी पुरस्कार। ओ हेनरी जो पुरस्कार है अमर मित्रा जी को मिला है। ओ हेनरी जो पुरस्कार है अमर मित्रा जी को मिला है। चलिए, E Y entrepreneur of the year award 2021, E Y entrepreneur of the year. Entrepreneur आप जानते हैं एंटरप्रेन्योर होता क्या है? एंटरप्रेन्योर का मतलब होता है कि भाई आपने कोई बिजनेस अभी शुरू किया है, मतलब कि स्टार्टअप अगर आपने किया है तो आपको एंटरप्रेन्योर बोला जाएगा। एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर का जो अवार्ड है ये एक महिला को मिला है। नाम क्या है? फाल्गुनी नायर। नाम क्या है? फाल्गुनी नायर जी को मिला है। आप नाइका ब्रांड सुनते होंगे, नाइका जो कि फैशन प्रोडक्ट जो होते हैं, ब्यूटी प्रोडक्ट, उनकी ब्रांड है, तो उसकी ही ये फाउंडर हैं फाल्गुनी नायर जी। फाल्गुनी नायर जी को मिला है EY entrepreneur of the year का अवार्ड। ठीक है, चलिए international Gandhi award for the leprosy, जो कुष्ठ रोग होता है, कुष्ठ रोग के लिए अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार, कुष्ठ रोग के लिए अंतर्राष्ट्रीय गांधी जो पुरस्कार है ये दिया गया है भूषण कुमार जी को।
देखिए दो क्षेत्र में दिया जाता है, एक तो इंडिविजुअल पर्सन को दिया जाता है, इंडिविजुअल पर्सन को दिया जाएगा और किसी इंस्टीट्यूट को ये दिया जाएगा। तो इंडिविजुअल पर्सन की कैटेगरी में भूषण कुमार जी को दिया गया है, वहीं इंस्टीट्यूट की कैटेगरी में सहयोग कुष्ठ यगन ट्रस्ट जो है, सहयोग कुष्ठ यगन ट्रस्ट जो है इसे दिया गया है। चलें भाई, क्लियर, यहां तक क्लियर। एक बार मैं आपको रिवाइज करा देती हूँ, अगर दो स्लाइड हमारी हो गई है तो मैं आपको रिवाइज करा देती हूँ। चलिए, ये वैसे हमने कर लिया है, एक ही स्लाइड अभी हमारी हुई है। IBC award for the excellence in built environment, निर्मित पर्यावरण में उत्कृष्टता के लिए आईबीसी अवार्ड किसे मिला है? या फिर आपसे ये कह देगा बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट का जो अवार्ड है किसे मिला है? अटल टनल को मिला है। लता दीननाथ मंगेशकर पहली बार इन, पह, पहली बार इन अवार्ड की शुरुआत की गई है और जो पहला अवार्ड है नरेंद्र मोदी जी को मिला। ओ हेनरी प्राइज ये मित्र अमर मित्रा जी को मिला है। E Y entrepreneur of the year का फाल्गुनी नायर जो कि नायका की फाउंडर एंड सीईओ हैं। International Gandhi award for the leprosy कुष्ठ रोग के लिए गांधी अवार्ड दिया गया है, भूषण कुमार जी को दिया गया है और जो सहयोग कुष्ठ यगन ट्रस्ट है इसे दिया गया है। ठीक है भाई, क्लियर है। चलिए दिस इज नेक्स्ट बढ़ते हैं। 2022 का मैलकॉम आदेशिहा प्राइज, 2022 का मैलकॉम आदेशिहा प्राइज जो है प्रभात पटनायक को यह दिया गया है, प्रभात पटनायक को यह दिया गया है। ठीक है, चलिए prime minister award for excellence in public administration, लोक प्रशासन में उत्कृष्टता के लिए प्रधानमंत्री जो पुरस्कार है 2020 का, ठीक है, यह किसे दिया गया है? यह एक हमारी क्या है भैया, उड़ान जो स्कीम है, उड़ान स्कीम को यह दिया गया है। उड़ान मतलब कि उड़े देश का आम नागरिक जो स्कीम चलाई गई थी, इसे प्राइम मिनिस्टर अवार्ड दिया गया है। किसके लिए? एक्सीलेंस इन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के लिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है आपका, हाँ जी, नेक्स्ट है आपका एंटरप्रेन्योर लीडरशिप अवार्ड जो है, एंटरप्रेन्योर लीडरशिप अवार्ड यह विवेक लाल जी को मिला है। एंटरप्रेन्योर लीडरशिप जो अवार्ड है यह विवेक लाल जी को मिला है। अगला है champion of the earth award. भैया आप अर्थ के लिए कुछ अच्छा काम कर रहे हैं, ठीक है, so champion of the earth award जो है यह डेविड एटेनब्रो को दिया गया है। चैंपियंस ऑफ द अर्थ जो अवार्ड है यह डेविड एटेनब्रो को दिया गया है।
चले भाई, एनी डाउट एनी क्वेरी तो एक बार आप मुझे बताएंगे। देखिए I know theory, भाई थ्योरी की क्लास है तो थ्योरी क्लास में हो सकता है आपको थोड़ा बोरिंग फील हो, बट कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें करनी ही पड़ती हैं। बाद में आपको जब आप प्रैक्टिस सेट लगाएंगे तो एक अलग ही कॉन्फिडेंस आपको आएगा, ठीक है, अगर आप इन्हें पढ़ेंगे तो। अगर आप इग्नोर करेंगे तो भाई this is up to you. चलिए एक और कर लेते हैं, एक और स्लाइड है बस उसे और कर लेते हैं, ठीक है। एक और स्लाइड है, अभी हमारे पास टाइम है तो एक और स्लाइड को कर लेते हैं। I hope ये आपको क्लियर है। मैलकम आदेशिया प्राइज प्रभात पटनायक को दिया गया है। प्राइम मिनिस्टर का अवार्ड दिया जाता है, प्राइम मिनिस्टर अवार्ड दिए जाते हैं किसके क्षेत्र में? आपने एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेशन के क्षेत्र में, प्रशासन के क्षेत्र में अगर कुछ अच्छा कार्य किया है तो उड़ान स्कीम को दिया गया है। एंटरप्रेन्योर लीडरशिप अवार्ड जो है विवेक लाल जी को दिया गया है। चैंपियंस ऑफ द अर्थ जो अवार्ड है डेविड एटनबरो को यहाँ दिया गया है, ठीक है। चलिए देखिए John F Kennedy award, John F Kennedy, John F Kennedy award. देखिए जॉन एफ कैनेडी कौन थे? यह यूएसए के प्रेसिडेंट थे, यह यूएसए के प्रेसिडेंट थे और इन्होंने इनके नाम से एक अवार्ड की शुरुआत की गई, जॉन एफ कैनेडी अवार्ड की शुरुआत की गई। और अवार्ड उस लीडर को दिया जाता है, ये किसी भी देश का लीडर जो अपने देश के लिए क्या है, साहस का कार्य करता है, किसी भी स्थिति में पीछे नहीं हटता, उसे यह अवार्ड दिए जाते हैं। मतलब कि लीडर में कोई भी देश का प्राइम मिनिस्टर है, कोई भी देश का प्रेसिडेंट है, उसे यह अवार्ड दिए जाते हैं। तो इस बार फाइव जो है, पांच व्यक्तियों को यह दिया गया है। नंबर फाइव आप याद रखेंगे। और प्रेसिडेंट का नाम कौन सा याद रखेंगे? प्रेसिडेंट आप याद रखेंगे व्लादिमीर जेलेंस्की। व्लादिमीर जेलेंस्की आप याद रखेंगे। भाई कहाँ के प्रेसिडेंट है? व्लादिमीर जेलेंस्की यूक्रेन के प्रेसिडेंट हैं। तो यूएसए के द्वारा यूक्रेन के प्रेसिडेंट व्लादिमीर जेलेंस्की को यह अवार्ड दिया गया है, क्योंकि भैया रूस से उन्होंने टक्कर ली, पुतिन से उन्होंने टक्कर ली थी, ठीक है। चलिए Commonwealth point of the light award जो है, Commonwealth point of the light award यह किशोर कुमार दास को मिला है। किशोर कुमार दास यह बांग्लादेश के हैं। किशोर कुमार दास यह बांग्लादेश से बिलोंग करते हैं और ये अपना एनजीओ वगैरह भी चलाते हैं, लोगों को क्या है फूड प्रोवाइड करने के लिए कि कोई भी भूखा ना रहे, ठीक है। चलिए इतने ही करेंगे आज, इतने ही पढ़ेंगे। और आपको क्या करना है, ये जो अभी मैंने अवार्ड्स कराए हैं अगर आपने लिखे हैं तो वही शाम को बस पाँच या दस मिनट, ज़्यादा टाइम नहीं, बस पाँच या दस मिनट एक बार इनका रिवीजन आपको कर लेना है। अगर आप इतना कर लेंगे तो अवार्ड्स का कोई भी क्वेश्चन आप गलत नहीं करेंगे, सारी चीज़ें आपकी समझ में आ जाएंगी। देखिए नेम I know tough होते हैं, अगर फर्स्ट टाइम मैं भी पढ़ती हूँ तो भाई मुझे भी टफ लगता है, बट एक दो बार जब पढ़ते हैं, चीज़ों को देखते हैं ना, हर बार समझने की ज़रूरत नहीं होती, बस एक बार गो थ्रू आप देख लेते हैं ऐसे ही तो आपको याद हो जाता है। तो करंट अफेयर में जो भी आप दिन में पढ़ते हैं, शाम को उसे बस पाँच या दस मिनट, ज़्यादा नहीं, पाँच या दस मिनट का टाइम और देना होता है आपको, चीज़ें आपको क्लियर हो जाती हैं, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर तो मैं आपको बहुत सारी चीज़ें बताती हूँ एक से ही रिलेटेड। चलें, क्लियर यहाँ तक क्लियर है सब कुछ? कोई doubt है, कोई क्वेरी है तो आप मुझे बता सकते हैं। चलें तो भाई सभी यहीं आपसे विदा लेते हैं। सभी लोग अपना ख्याल रखेंगे, पढ़ते रहेंगे, चीज़ों को रिवाइज करते रहेंगे। Have a great day ahead. जय हिंद, जय Bharat। Thank you so much सभी को।